सो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का फिर से एक नए वीडियो के साथ स्वागत है मलेशिया का प्लांटेशन के बगान से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग सोचते हैं कि मलेशिया में जाएंगे और पहली बार मलेशिया आ रहे हैं, अगर सोच रहे हैं कि मलेशिया पहली बार आ रहे हैं और आप लोग जानना चाहते हैं कि फल कितना बड़ा है और फल का जो वज़न कितना रहता है, तो मैं आज आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि फल कितना बड़ा रहता है और मलेशिया में आके वर्कर किस तरह यहाँ पर जो है इस फल को उठाते हैं और क्या करते हैं। तो आप लोगों को आज मैं डिटेल्स में बताऊंगा कि ये फल का जो ढेरा देख रहे हैं पीछे पूरी तरह जो है बहुत ही बड़ा बड़ा फल का जो ढेरा देख रहे हैं यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा फल है। तो आप लोगों को बता दूं कि ये अभी जो है बहुत ही ज़्यादा फल देख रहे हैं, ये देख सकते हैं, क्योंकि हमारे जो यहाँ पर जो यहाँ पर जो हमारे जो कंपनी का जो ये ये है जो साइड है ये बहुत ही बड़ा साइड है।
चलिए आप लोगों को आज मैं बताने
तो आने वाला हूँ कि फल का वज़न कितना रहता है, खास करके अगर आप मलेशिया में आते हैं और मलेशिया में काम करना चाहते हैं और अगर सोच रहे हैं ये फल का वज़न कितना है, क्योंकि आप लोगों को बता दूं कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि ये फल बहुत ही ज़्यादा हार्ड होते हैं या बहुत ही ज़्यादा वज़नदार रहते हैं। तो हाँ होते हैं भाई, क्योंकि मैं भी काम करता हूँ। देखो भाई, जैसे घर से आए थे बहुत ही ज़्यादा दुबला पतला हो चुके हैं, यहाँ पर आके बहुत सारे लोग यहाँ पर आके मोटा हो चुके हैं और मैं जो है बहुत ही ज़्यादा पतला हो चुका हूँ। तो आप लोगों को बता दूँ कि ये फल अभी वज़न जो देख रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा वज़न रहता है भाइयों। आप लोगों को बता दूँ ये कम से कम जो है कौन कोई कोई फल 40 से 50 किलो से ऊपर ही होगा फल जो अभी देख रहे हैं। और मैं भी लोडिंग करता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं भी लोडिंग नहीं करता हूँ। और आप लोगों को बता दूँ मैं भी ये फल का काम करता हूँ। तो अगर आप लोग भी आज आई मतलब आना चाहते हैं तो आराम से आइए, क्योंकि बिंदास आइए। अगर आप लोग कभी भी घर में काम कर चुके हैं तभी आइए, अगर काम अगर वज़नदार नहीं किए हैं ना भाई तो कभी भी मत आना, क्योंकि आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर आकर अगर वज़नदार अगर आप काम नहीं किए हैं कभी भी तो नहीं कर पाएंगे। और आप लोगों को बता दूं कि मैं तो कभी काम नहीं किया था और ये ये मलेशिया आने से पहले कोई भी काम नहीं करता है, खास करके प्लांटेशन का काम, क्योंकि इंडिया में है ही नहीं और यहाँ पर आके आपको काम करना पड़ेगा जो मलेशिया में है। तो ये जो है आप लोगों को बता दूं कि ये जो फल का जो ढेरा देख रहे हैं ये पहली बार आप लोग भी आके देखेंगे और मैंने तो पहली बार भी देखा था, हम लोग भी। तो आने के बाद जो है काम ये हो गया है। और आप लोगों को बता दूं बहुत भाई लोग जो मुझे पूछ रहा था कि कौन सा कंपनी से आप गए हैं और कहाँ से गए हैं, तो आप लोगों को बता दूं कि मैं कोलकाता से गया था। और ये देखिए मेरा ये देखिए टी शर्ट में लिखा हुआ है, तो आप लोग देख सकते हैं कि आयन कॉन्सुलेट सर्विस। आज मैं खास करके उस कंपनी का टी शर्ट ही पहना पहन लिया हूँ, नो सॉरी जिस ऑफिस से आया हूँ। तो अगर आप लोग भी आना चाहते हैं तो यहाँ से भी वीज़ा लगा सकते हैं, लेकिन आप लोगों का मर्जी भाई, मैं किसी को ये नहीं करूँगा कि आप लोग वहाँ से वीज़ा लगाइए। ये आयन कॉन्सुलेट सर्विस जो है ये कोलकाता में है, एयरपोर्ट रोड के बगल में है। अगर आप जाना चाहते हैं तो सियालदा स्टेशन से भी जा सकते हैं और हावड़ा स्टेशन से भी जा सकते हैं। जो वहाँ पर मीटिंग होते हैं वहाँ पर पंजाब श्री होटल होटल के बगल में ही है। तो अगर आप लोग भी कभी जाना चाहते हैं और आना चाहते हैं यहाँ पर तो इस कंपनी में आ सकते हैं। मैं जिस कंपनी से सॉरी आया हूँ, जिस एजेंट के पास से, तो अगर आप लोग आना चाहते हैं तो यहाँ से आइए, मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूँ कि आप लोग इसी कंपनी यहीं से आइए। अगर आप लोग को इससे बेहतर और अच्छा मिलता है तो आप लोग आइए, लेकिन मैं किसी के ऊपर भरोसा नहीं करना बोल रहा हूँ कि आप किसी के ऊपर भरोसा करें। आपको जो अच्छा लगे आप वहाँ से आइए। लेकिन मैं जिस कंपनी से आया हूँ, जहाँ से आया हूँ, और मेरा ढाई साल होने जा रहा है दोस्तों। आप लोगों को बता दूँ कि मैं यहाँ पर जो है ढाई साल मेरा हो चुका है यहाँ पर। और ये फल का काम में भाई जितना मेहनत है उतना पैसा भी है। आप लोगों को क्या बताऊँ कि जैसा मेरा शरीर था वैसा अभी है नहीं, क्योंकि काम में पूरा ये हो चुके हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा धूप में भी काम करना पड़ता है भाई, बहुत ही ज़्यादा। अगर आप काम करना चाहते हैं तो धूप में भी आपको काम करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पर देखिए आपको बड़ा बड़ा पेड़ देखने के लिए मिल रहा है मेरे कंपनी के साइड में, और मैं ऊंचा जगह में खड़ा हूँ, जो रैंप बोलते हैं यहाँ पर, जो फल का ढेरा लगाया जाता है, वहाँ पर मैं खड़ा हूँ। तो अगर आप लोग भी आना चाहते हैं तो इतना ऐसा नहीं है कि आप लोगों को इतना बड़ा भी फल उठाना पड़े, या तो फिर आपका जो है आ, बड़ा पेड़ रहे, कहीं छोटा छोटा भी पेड़ होता है कि आपको धूप में काम करना पड़े, क्योंकि वहाँ पर छोटा पेड़ जैसे अभी बड़ा ये कर रहा है, बड़ा कर रहा है, वहाँ पर फल भी नहीं पकड़ता है, तो वहाँ पर भी लाएगा। और या तो फिर छोटा पेड़ जो रहते हैं फल कटिंग करना पड़ता है, उसमें भी आप लोगों को ला सकते हैं।
तो ये देखिए दोस्तों कि बैक पीछे वाला कैमरा से मैं आप लोगों को दिखाने का अच्छी तरह कोशिश करता हूँ कि यहाँ पर फल का ढेरा जो देख रहे हैं कितना बड़ा बड़ा फल है। आप लोग मेरा पीछे तो देखिए अभी, लेकिन देखिए कि आप लोगों को फल कितना बड़ा बड़ा देखने के लिए मिल रहा है। अगर जिस तरह पेड़ रहेगा ना यहाँ पर तो उस तरह फल बड़ा होगा। तो आप लोगों को बता दूं कि यह जिस हम लोग साइड में रहते हैं, इस साइड में बहुत ही ज़्यादा पेड़ बड़ा है, मीडियम है, तो फल भी बहुत ही ज़्यादा बड़ा रहता है और मीडियम छोटा छोटा कम फल है। छोटा जो है आप अगर फल यहाँ पर खोजिएगा तो बहुत ही कम मिलेगा, यहाँ पर बड़ा ही फल आपको मिलेगा जिस साइड में हम लोग रहते हैं। ऐसा नहीं कि हर साइड में ही इतना बड़ा फल रहे, हर साइड में छोटा भी रहता है, बड़े भी रहते हैं। तो ये फल का जो साइज़ देख रहे हैं ये बहुत ही बड़ा फल का साइज़ है। अगर आप सोच रहे हैं कि इससे बड़ा फल होगा मलेशिया में, तो इससे थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, लेकिन इससे और ज़्यादा बड़ा नहीं होगा फल। तो आप लोग कभी भी आइए तो ये फल देख लीजिए। और आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर जो है, यहाँ हम लोगों का यहाँ पेड़ जो है उतना खास भी ज़्यादा बहुत ही बड़ा नहीं है, कहीं कहीं बड़ा है पेड़। और अगर बात करूँ कि तो बहुत जगह छोटा भी पेड़ है, लेकिन फल भाई यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बड़ा रहता है। हम लोगों को यहाँ पर जो है बहुत ही ज़्यादा बड़ा बड़ा।
तो अगर आप कभी
कभी भी मलेशिया आते हैं तो इसी तरह आपको जो है फल देखने के लिए मिलेगा और काम भी करने के लिए मिलेगा। तो आप लोग देख लीजिए और किस तरह होते हैं। और मलेशिया आने से पहले आप लोग बगान भी देख लीजिए किस तरह बगान है और मलेशिया में पहाड़ है, क्योंकि मैं आप लोगों को हर वीडियो में बताने का कोशिश करता हूँ और दिखाने का भी कोशिश करता हूँ अच्छी तरह, जो आप लोग देख सके और समझ सके कि किस तरह जो है यहाँ पर मलेशिया में आके वर्कर काम करते हैं।
और अगर अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह प्लांटेशन का काम का वीडियो हो और कोई जानकारी हो तो आप लोगों के पास मेरा यूट्यूब चैनल पर सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो आप लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और।